हेलो फ्रेंड्स, जय माता दी। कैसे हैं आप सब? Wish you all a very very happy morning. साल की अंतिम अमावस्या है, फागुनी अमावस्या है और उन श्रेष्ठ दिनों में से है जिस दिन भगवान विष्णु, शिव और पितरों के निमित्त आप जो भी कार्य करते हैं, चाहे वो जप हो, स्नान हो, दान हो, तो अश्वमेघ यज्ञ के बराबर फलों की प्राप्ति होती है। इस अमावस्या पर देवताओं का निवास संगम तट पर होता है, अतः इस दिन गंगा, यमुना, सरस्वती के संगम में स्नान करके देवों का आशीर्वाद प्राप्त किया जा सकता है। फागुन कृष्ण पक्ष की अमावस्या के ठीक एक दिन पहले हमने देवों के देव महादेव के पावन पर्व महाशिवरात्रि को मनाया है और चूंकि इसके साथ इतना पवित्र होता है, शुभ दिन जुड़ा होता है, इसलिए कहा जाता है कि फागुन माह की अमावस्या के दिन अगर आप स्नान दान करते हैं तो ये अत्यंत शुभ फलदायी होता है। इस दिन लोग पूरा दिन व्रत रख सकते हैं चाहें तो, और नहीं तो भगवान का स्मरण करके सुख समृद्धि की मनोकामना करके पवित्र नदियों में स्नान करें। पवित्र नदियों में नहीं जा सके तो घर पर गंगा जल या काले तिल डालकर स्नान करें और दान पुण्य करें, इससे भी मनोकामनाओं की प्राप्ति होती है। आज यानी 6 मार्च को है फागुन अमावस्या और शुभ मुहूर्त है दस बजकर दस मिनट से लेकर ग्यारह बजकर संतावन मिनट पर। इसके बाद दोपहर को दो बजकर पैंतीस मिनट से लेके दोपहर को तीन बजकर इक्कीस मिनट पर और शाम को छः बजकर सोलह मिनट से लेकर छः बजकर फोर्टी टू मिनट तक। इसमें आप जो भी उपाय करने चाहें, आगे मैं आपको उपाय बता रही हूँ, वो उनमें से आप कोई भी उपाय करें, ये आपके लिए बहुत लकी सिद्ध होता है। खासकर किसी भी परिवार पर पितरों का आशीर्वाद होना बहुत ज़रूरी है और अमावस्या तिथि मानी ही जाती है, पितरों के निमित्त ये तिथि होती है। कहते हैं यदि पितृ प्रसन्न नहीं हो तो अन्य देवी देवता भी अपनी कृपा नहीं बरसाते हैं। और इस दिन आप पूर्वजों के निमित्त स्नान करें, दान करें, तर्पण करें, उनका श्राद्ध करें, जो भी उपाय करते हैं, जो भी टोटके करते हैं, वो आज के दिन ज़रूर फलीभूत होते हैं। अगर संतानहीनता है, धनहीनता है, पितृदोष है, दुर्भाग्य है, नौकरी से विहीन है, शादी से विहीन है, सभी प्रकार के दोषों से आज के दिन राहत मिलती है। वैसे तो श्राद्ध पक्ष में हमेशा उसी तिथि को श्राद्ध किया जाता है जिस दिन तिथि को दिवंगत आत्मा परलोक सिधारती है, लेकिन यदि संभव ना हो और किसी कारणवश तिथि मालूम ना हो तो प्रत्येक माह में आने वाली अमावस्या के दिन ये कर सकते हैं। और वर्ष भर की अमावस्या तिथि में उससे भी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होती है फागुन माह की अमावस्या तिथि। इस दिन अगर आपके घर में पितरों की तस्वीर है तो उसे दक्षिण दिशा में ज़रूर लगाना चाहिए, उनके निमित्त होम आदि करें और उनके लिए भोजन बनाएं। थोड़ी सी खीर और पूड़ी बना करके, खीर और पूड़ी बना करके उससे आप हवन करें, ये बहुत शुभ होता है। ध्यान रखें रसोई घर साफ सुथरा करके ही बनाएं और भोजन में शुद्ध चीज़ों का ही इस्तेमाल करें।
अगर भोजन नहीं बनाकर खिला सकते तो बाहर जाकर किसी गरीब को, अनाथ को, किसी वृद्ध को आप भोजन करा सकते हैं। ये सब पॉसिबल नहीं है तो पीपल के पेड़ पर गंगा जल, काले तिल, शक्कर, चीनी, चावल, फूल आदि चढ़ाएँ या फिर शाम के समय पीपल के पेड़ के पास जाएँ, सरसों के तेल का दिया जलाएँ, पीपल पेड़ के साथ परिक्रमा करें और ऐसा करते समय अपने पूर्वजों को याद करें। कुछ ना कर सकें तो भूखों को भोजन खिलाएँ, शक्ति अनुसार दान करें, मछलियों को दाना डालें, चींटियों को आटा डालें, शक्कर मिलाकर चींटियों को आटा डालें और रात को घर की उत्तर पूरब दिशा में तिल के तेल का या घी का दीपक आपको पितरों के निमित्त जलाना चाहिए। इससे माता लक्ष्मी प्रसन्न होती है। यदि आपके घर में कोई काम रुका हुआ है तो इस दिन भगवान शिव का आप अभिषेक ज़रूर करें। कच्चे दूध, दही, मधु से अभिषेक करें। दूध में काले तिल मिला करके अभिषेक कर सकते हैं। ऐसा करने से बिगड़ा हुआ काम बनता है। रुद्र यानी भगवान शिव, अग्नि देवता और ब्राह्मणों को उड़द की दाल, दही और पूरी के रूप में नैवेद्य अर्पण करें और फिर इस प्रसाद को परिवार सहित आप भी आरोगें। इससे परिवार का कल्याण होता है। कहा जाता है कि अमावस्या का दिन पितृदेव के साथ साथ शनि देव का भी होता है। तो जिन लोगों को शनि की साढ़े साती है, शनि की ढैया है, शनि की कुदृष्टि है या शनि के किसी भी प्रकार के दोषों से गुजर रहे हैं, तो आज के दिन अगर आप शनि देव को नीले रंग के फूल चढ़ाते हैं या फिर काला तिल, काली उड़द की दाल, सरसों तेल, काजल, काला कपड़ा, जो भी आप काला रंग का छाता, जूते, चप्पल जो आप दान करना चाहें वो दान करें, शनि मंदिर में दान करें या फिर आप शनि मंदिर में जाके अपनी छाया दान करें, यानी एक कटोरी में तेल लेकर के चढ़ाएं, अपने चेहरे को देख करके, ये भी बहुत चमत्कारी होता है। इस तरह के उपाय करने से आज के दिन बहुत ही चमत्कारी आपके लिए बन सकता है। लेकिन ध्यान रखें, किसी भी तरीके का आज के दिन घर में तामसिक भोजन, मांसाहार, शराब इत्यादि प्रयोग ना करें। ना ही बाल कटवाने चाहिए, ना दाढ़ी बनवानी चाहिए और पूर्ण ब्रह्मचर्य का पालन पति पत्नी को करना चाहिए। इस दिन माना जाता है कि अगर जिसको अमीर बनने की इच्छा है तो नमक से अगर आप कुछ काम करते हैं तो वो आपके लिए चमत्कारी सिद्ध हो सकता है। इसके लिए सूर्य उदय से पहले बिस्तर छोड़ें और फिर अगर आपका मन बहुत अशांत रहता है, विचार आपके चलते रहते हैं, हर प्रकार की चिंताओं से ग्रस्त रहते हैं, आपका स्वास्थ्य खराब होता जा रहा है, तो आज के दिन आपको नमक मिले हुए जल से स्नान करना चाहिए। इससे शरीर तो शुद्ध होता ही है, साथ ही साथ मन की बेचैनी भी शांत होती है। स्वच्छ कपड़े पहने, ध्यान रखें इस दिन गंदे वस्त्रों को धारण नहीं करना चाहिए। अपने घर को साफ सुथरा करके नमक का पोछा लगाएं। दोस्तों, नमक को चंद्र और शुक्र का प्रतिनिधि माना जाता है और नमक को हमेशा हम कहते हैं कि स्टील या लोहे के बर्तन में नहीं रखना चाहिए, क्योंकि चंद्र और शनि का मिलन होता है तो ये बहुत ही घातक सिद्ध होता है, घर में रोग और शोक का कारण बनता है। इसलिए नमक को सिर्फ कांच के पात्र में रखने से ये बुरा असर नहीं देता। प्लास्टिक के पात्र में भी आपको नहीं रखना चाहिए। नमक को गिराना भी नहीं चाहिए, शुभ नहीं माना जाता है। और सिर्फ हमारे देश में नहीं, आप अगर बुल्गारिया जाएं, यूक्रेन जाएं, रोमानिया जाएं, वो देशों में भी इसे दुर्भाग्य और विवाद का सूचक माना जाता है। दोस्तों, नमक को गिराने से, अगर नमक आपसे गिरता है अक्सर तो चंद्रमा और शुक्र शुक्र कौन होते हैं? लग्जरी के देवता। तो चंद्रमा मन के देवता, मन के कारक और शुक्र लग्जरी के देवता। तो यानी नमक अगर आप गिराते हैं तो चंद्रमा और शुक्र दोनों आपके जीवन में कमज़ोर हो जाते हैं। और नमक को कभी भी आपको किसी भी इंसान को हाथ से हाथ में नहीं देना चाहिए, नमक का पैकेट भी नहीं देना चाहिए, इससे भी बचना चाहिए। कोई अड़ोस पड़ोस में नमक मांगने आ जाए तो भूल करके भी ना दे नमक, ये बहुत ही आपके लिए हानिकारक सिद्ध हो सकता है और उस व्यक्ति से माना जाता है संबंध खराब होके ही रहते हैं। अगर कोई इंसान आपको पसंद नहीं है, उसके घर का नमक आपको नहीं खाना चाहिए। मीठा भी मना ही करते हैं, सफ़ेद मिठाई तो बिल्कुल नहीं खानी चाहिए और नमक भी आपको नहीं खाना चाहिए। कहते हैं कि पापी पुरुष के यहाँ का नमक नहीं खाना चाहिए, इसका, इससे आपका जीवन भी उसी के समान होने लगता है। हर कहीं का नमक नमकीन नहीं खाना चाहिए, इस बात का हमेशा ध्यान रखें और किसी भी मजबूरी में आके, किसी दबाव में आके किसी का नमक नहीं खाना चाहिए, इससे भी नुकसान होता है। जिसके अच्छे हो संस्कार, जिसका आचरण धर्म सम्मत हो, उसके घर का नमक आपको मांग कर भी खाना पड़े तो खाना चाहिए, ये आपके लिए फ़ायदेजनक हो सकता है। दोस्तों, घर में हमेशा कहती हूँ कि आपको नमक का पोछा ज़रूर लगाना चाहिए। घर में एक बार बस गुरुवार को छोड़कर आप पोछा लगाते समय पानी में थोड़ा सा साबुत खड़ा नमक जो आता है, समुद्री नमक, वो सस्ता होता है, आपको खर्चा नहीं करना पड़ता है। आप एक डब्बे में, बड़े डब्बे में भर के रख लें और उसमें से आप थोड़ा-थोड़ा लेकर के रोज़ पोछा लगाएं। 43 डेज़ अगर आपको लगता है आपके घर पे नेगेटिविटी भर गई है बुरी तरह, तो 43 डेज़ आप ये काम करके देखिए, सिर्फ गुरुवार के दिन और संडे को भी अगर आपका सूर्य नीच में है तो संडे को भी आप पोछा ना लगवाएं। बाकी आपको सारे दिन, 5 दिन कम से कम घर में पोछा लगवाना चाहिए नमक का। इससे घर की जितनी नकारात्मकता होती है, घर में लड़ाई झगड़े क्लेश, किसी भी तरह का दुर्भाग्य, कोई भी लगता है कि नेगेटिव एनर्जी घर कर गई है, बुरी आत्माओं का वास हो गया है, सभी चीज़ें आपके घर में दूर हो जाती है। वातावरण की पवित्रता बढ़ती है और लक्ष्मी प्राप्ति का मार्ग प्रशस्त होता है। घर में बरकत बनी रहती है और घर में धन का प्रवाह बनाकर रखने के लिए आप चाहें तो एक कांच के गिलास ले लें, उसमें पानी और नमक मिलाकर घर का जो नैतित्य कोण है उसमें आपको रख देना चाहिए। और नैतित्य कोण जो बेडरूम का आपका स्थान है वहाँ पर रखें और उसके पीछे लाल रंग का एक बल्ब लगा दें। जब भी पानी सूखे तो उस गिलास को साफ करके दोबारा नमक मिलाकर पानी भर के रख देना चाहिए। दोस्तों, नमक हर तरह की गंदगी को हटाने वाला रसायन है और एक कांच की कटोरी में खड़ा नमक, समुद्री नमक जिसको हम कहते हैं, वो भर करके इस कटोरी को आपको बाथरूम में रखना चाहिए। ध्यान रखें कटोरी कांच की हो और इस उपाय से भी घर की नकारात्मक ऊर्जा, वास्तु दोष दूर होते हैं। ध्यान रखें हर महीने इस कटोरी का नमक बदल लेना चाहिए, पुराने नमक को आपको फेंक देना चाहिए। कैसे करेंगे इसको? आप टॉयलेट सिंक में डाल सकते हैं या फिर आप कमोड में फ्लश कर सकते हैं।
अगर कोई बच्चे को नज़र लग गई है तो सात बार एक चुटकी नमक उसके ऊपर से उल्टी दिशा में उतार करके आपको पानी में बहा देना चाहिए। नल खोल दें और उस नल के बहते पानी में आपको नमक डालना है। ऐसा नहीं करना कि बेसिन में आपने नमक फेंक दिया फिर नल खोला। नल पहले चालू करें, फिर हाथों को नल के नीचे करके नमक आपको बहा देना चाहिए। इससे बच्चे की नज़र दोष दूर हो जाती है। अगर आपको लगता है पर्सनल लेवल पर आपके ऊपर, खुद के ऊपर कोई बाधा आ गई है, कोई नज़र बाधा है, कोई भी गलत प्रकार की बाधा है, तो एक मुट्ठी आपको पिसा हुआ नमक लेकर के शाम के समय अपने सिर के ऊपर से तीन बार उतार लेना चाहिए और दरवाजे के मेन गेट के बाहर उसको फेंक दें। तीन दिन तक लगातार करें और फिर यदि आराम ना मिले तो नमक को सिर के ऊपर से वार कर आप शौचालय या जो बाथरूम है आपका उसमें डालकर फ्लश कर दें, आपको निश्चित रूप से लाभ मिलेगा। अब एक बहुत ही मज़ेदार उपाय बनाने जा रही हूँ। अगर आपके मन में खिन्नता रहती है, डर रहता है, हर समय चिंता रहती है और हर समय आप परेशान रहते हैं, लगता है कि अब सब कुछ हाथों से निकल रहा है, आपको लगता है चारों तरफ से बर्बादी हो रही है, तो आज आपको शाम के समय एक काम करना है। अपने दोनों हाथों में साबुत नमक भर लें और साबुत नमक भर करके कुछ देर रखें। फिर अपने दिमाग में उस नमक पर फोकस करें और सोचें कि क्या-क्या निगेटिविटी आपके घर पे चल रही है और आप क्या-क्या एक्चुअली में चाहते हैं कि कैसा आपके जीवन में होना चाहिए। दो मिनट वहीं खड़े रहें, खड़े खड़े आप किसी भी दिशा में मुख करके ये उपाय कर सकते, कोई हर्ज नहीं है। और फिर सोचने के बाद जो आपकी पॉजिटिव थॉट्स है उनको सोचें और फिर वॉश बेस, बेसिन में आप इस नमक को डालकर पानी से बहा दें। ध्यान रखें नमक को इधर उधर ना फेंकें और हाथ जब धोएंगे तो पहले नल को चालू कर लें, उसके बाद आपको नमक को पानी में बहाना चाहिए। बेसिन में फेंक करके नमक को फिर आपको नल नहीं खोलना चाहिए। बहते जल में नमक के हाथ को धोएं। आप देखेंगे खुद चमत्कारी रूप से आपके जीवन से बहुत सारी नेगेटिव एनर्जी उड़ जाने वाली है। दोस्तों, नमक को कांच के पात्र में रख के उसमें चार पांच लौंग डाल करके अगर आप घर के ईशान कोण में या नॉर्थ साइड में रख देते हैं तो इससे भी घर में धन की आवक शुरू हो जाती है, घर में बरकत बनी रहती है और नमक में सुगंध बनी रहेगी। वहीं इससे उपाय, इस उपाय से आपके घर में धन की कमी नहीं होती। अगर आपकी हेल्थ बहुत ख़राब रहती है तो आप सोने के कमरे में अपने बेड साइड पे एक कांच की कटोरी में थोड़ा सा सेंधा नमक के कुछ टुकड़े रख लें और समय-समय पर इसको आप बदलते रहें, चाहे पंद्रह बीस दिन में, चाहे एक महीने में या फोर्टी फाइव डेज़ में, जब भी लगे निगेटिविटी हो रही है तो इसको आप बदल सकते हैं। आप देखेंगे धीरे-धीरे उस व्यक्ति के सेहत में सुधार होने लगेगा। यदि भोजन करते समय आपको दाल या सब्जी आदि में नमक कम लगता है तो ऊपर से नहीं डालना चाहिए। ये मिस्टेक हम सब करते हैं। ऐसे में आपको हमेशा काला नमक या काली मिर्च, काली मिर्च का प्रयोग करना चाहिए। यदि आप ऐसा करते हैं तो इससे शनि के दुष्प्रभाव दूर हो जाते हैं। और कुंडली में अगर चंद्रमा कमज़ोर है तो समुद्री या सामान्य नमक का भोजन में इस्तेमाल नहीं करें, बल्कि सेंधा नमक का इस्तेमाल आपको करना चाहिए। इससे आप ब्लड प्रेशर की भी समस्या से बचते हैं। और अगर आपकी कुंडली में मंगल कमज़ोर है तो भोजन में समुद्री नमक का इस्तेमाल करें।
पति पत्नी में किसी बात को लेकर हमेशा अनबन होती है, गृह कलेश होता है और किसी भी प्रकार की मानसिक अशांति होती है तो सेंधा या खड़े नमक का एक टुकड़ा आपको अपने बेडरूम में एक कोने में रख देना चाहिए और चुपचाप इसे हर सोमवार को आपको बहते जल में डाल देना चाहिए। आप बाथरूम में फ्लश कर दें, बेसिन में फ्लश कर दें, चलेगा। इससे आप पति पत्नी के बीच के झगड़े कम होते हैं, नकारात्मकता दूर होती है। तो दोस्तों, नमक से आज की रात ये उपाय ज़रूर करें। अपने हाथों में नमक भरें, अपनी मनोकामना को बोलें और आपकी जो भी नेगेटिव एनर्जी है, नेगेटिविटी है आपकी लाइफ में, बोले कि ये नेगेटिविटी, ये ये हमारी नेगेटिविटी और वो हमारी बह जाए इस जल के साथ। ऐसा बोलते हुए आपको नल के नीचे नमक को बहा देना है। कर लीजिए ये उपाय दोस्तों और अपने फ्रेंड्स, फैमिली, मम्मी पापा, भाई बहन, बच्चे सभी लोगों से शेयर करें जिन जिन की लाइफ में नेगेटिविटी बहुत भर चुकी है और रास्ता दिखाई नहीं दे रहा, आगे अंधकार ही अंधकार दिखाई देता है, उन सभी से शेयर करें ताकि वो अपने जीवन में एक पॉजिटिविटी की किरण देख सके। Take care friends, love you all. जय माता दी, बम बम भोलेनाथ की। सब्सक्राइब करके रखें ताकि आप और मैं आने वाले वीडियोस के थ्रू कनेक्टेड रह सकें। Love you all, take care, जय माता दी, बम बम भोलेनाथ की।